श्री राधि नमस्कार दोस्तों आखका हमारे चैनल भक्ती में विदानत में स्वागत हैं दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि प्रभुश्वी लक्ष्वन जी के असली माता पिता दसरत और माता सुमित्रा नहीं थी यहां दोस्तों उनके असली माता पिता भागवान श्र कट कर रहा हूं। दोस्तों आपने देखा होगा भगवान श्रीराम जब वनवास के लिए प्रस्थान करते हैं तो माटा जान की उननकी, उंसे कहती हैं कि हम भी आपके साथ चलेंगी। भगवान श्रीराम पहले उन्हें मना करते हैं लेकिन गरें बाद में माता के जिद्धी के सामने भगवान कहते हैं ठीक है आपचलो तब उधर से लक्ष्मान जी आते हैं और वो कहते हैं प्रभू मैं भी आपके साथ चलूँगा लेकिन उस समय रामजी मना करते हैं क्योंकि हुआ승 बھरत और शतरोगन जी उस में राज में नहीं थे और राम जी के जाने के बाद उस से मैं राज को कौन समालता इसलिए उन्होंने कहा कि आप यहीं रहके माता पिता को और इस राज को भी आप देखो आपको यहां की जरूरत है तब लक्षबन जी ने साफ साफ कह दिया कि नहीं प्रभू मेरे माता पिता मेरा सब कुछ और मैं आपकी ही सेवा करूँगा मुझे इस जगत से कुछ लेना देना नहीं है भगवान शुर्म इस बात पे रीज गये और भगवान न वोला ठीक है जब इतनी ही जित कर रहे है तो चलो लेकिन पहले आप जाके अपनी माता पिता हूं लेकिन जब मैं ही इनका माता पित हूं तो ये आसरवाद लेने किस से गया है इसका मतलब ये कहता है लेकिन अभी मानता नहीं है दोस्तों जैसे ही मा शुमित्रा के पास लक्ष्मन जी गए तो माता ने आने का प्रियोजन पूछा उन्होंने माता के चेड़ों में दंडवत किया और बोला मा मैं प्रभु श कि आप जाओ माता से आगया लेकर आओ माता ने पूछा आपने क्या बोला था उन्होंने बोला कि मैंने तो बोल दिया था कि प्रभु मेरे तो माता पिता सब कुछ आपी हो मैं केवल आपकी ही सेवा करूँगा तब माता सुमित्रा मुस्कुराई और बोली कि बेटा जब तु कहता है कि तेरे माता-पिता वही हैं, तब तु यहां मेरे पास क्या गरने आये हैं। इस बात को सुनकर लक्ष्मान जी थोड़ा चौक गए। बोला मा, हाँ वो मेरे माता-पिता हैं, लेकिन जनम तो आपने ही दिया है। तम माता मुस्कुराई, बोला बेटा, तु बहुत ही भोला है, मैं धन्न हूँ जो तेरे जैसे मैंने पुत्र को जनम दिया, देख पुत्र वस्तुता है तू, है तो जानकी का ही पुत्र, क्योंकि इस देही, दोस्तों, जिसको देह, जिसके पास देह और सरीर होता है, उसको देही ने, इस देही अर्थात मुझ सुमित्र के गर्व में तुझको रख दिया, इसलिए केवल तू मेरा पुत्र कहलाया, दोस्तों, इस दुष्टांत को लक्ष्मन जी समझ नहीं पाए, तब उन्होंने एक प्रसंग सुनाया, उन्होंने बोला, बेटा, एक मान के चलो, एक दूध वाली है, जिसके यहां रोज दूध लेने कुछ गरहक आते हैं, एक समय किसी और काम में विस्त थी, तब दो गरहक आये, और उन्होंने बोला, कि हमको दूध चाहिए, तो उस दूध वाली ने अपने पुत्र से कहा, कि बेटा, उनको दूध दे दो, दोस्तों, तो वहां पे दूध दो बाल्टी, एक बाल्टी में और एक लोटे में रखा था, तो पुत्रे ने बोला कि मा, बाल्टी वाला दूध दे दूध या लोटे वाला दूध दे दूध तो दोस्तों, यहां यह सीखने वाली बात है, कि वस्त दूध तो गव माता का है, दूध ना बाल्टी का है दूद ना लोटे का है जब हमने इस दूद को बाल्टी या लोटे में रख दिया तब वे दूद बाल्टी या लोटे का कहलाया लेकिन हकीकत में वे दूद किसका है गव माता का इसी तरह पुत्र तो विदेही का है जब उस विदेही ने इस देही के सुटा तेरे माता पिधा तो भगवान श्री राम और माता जानकी ही है दोस्तों इस बात को सुनकर लक्षमन जी माता के चैड़ों में दंडवत किया और माता ने आग्या दी और माता ने कहा बेटा याद रखना जब भगवान शुरी राम सो जाएं तब ही तुम निद्रा को जाना और उनसे पहले उठके उनकी सेवा करना जब वो भोजन करें तब ही तुम भोजन लेना दोस्तों माता ने उनको ऐसा ग्यान दिया कि सारे कयार पहले प्रभुश्री राम करें फिर आप करना और याद रखना भगवान न करें अगर जो आप जानकी और माता और भगवान श्री राम के सेवा में आप सामर्थ नहीं हो पाए और उनको कुछ हो गया तो कभी भी आप लोट कर मुझको मुह मत दिखाना दोस्तों ये था माता सुमित्र का त्याग तो दोस्तों इस बात को संतों ने इस तरह विवरण करके बताया कि वस्तुता भगवान श्री राम और माता जानकी तो पूरे जगत के माता पिता है हम सब उनकी ही संतान है लेकिन यहां पर संतों ने इसका दिख्टान कुछ इस तरह किया और दोस्तों एक चौपाई है जो बहुत ही सुन्दर है उसका विवरण भी हम पूराम जर्तमानस में मिलता है और उसका भी यही अर्थ होता है दोस्तों आशा करता हूँ आपको जनकारी पसंद आई होगी और आप हमारे इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और हमारे इस वीडियो को शेयर करें स्री राधि